तो हे गाइस कैसे आप सभी लोग आयोग कि आपसी बहुत ही अच्छे होंगे तो गाइस रिसेंटली हमारे 50K सब्सक्राइबर्स कम्प्लीट हुए है तो यह सब आपको सबसे पहले वेरी वेरी थैंक्यू सो मच्छ और आप अगर मुझे इंस्टर्गाम पर फॉलो करते हैं तो आपको पता हुआ कि मैंने कुछ दिनों पहले प्राला था एक स्टोरी जिसमें मैंने कहा था कि आपकी जितने भी कोश्चन से आप मुझे भेड़ दीजे मैं उन सभी के एंसर्स करने वाला हूँ अपने Q&A वीडियो में तो Q&A वीडियो आ चुका है गाइस तो स्वागत आप सभी का निसान कुमार्ट के इस first hashtag one Q&A वीडियो में तो गाइस मैं आप रेंडमली किसी का भी कोश्चन पढ़ूँगा और उनका एंसर दूँगा तो गाइस यहाँ पे काफी सारे कोश्चन साय हैं तो उसके लिए आपको very very thank you तो गाइस यहाँ पे जिन्होंने सबसे पहला कोश्चन किया है वो है क्रिस्नानू अनन्द का तो उन्होंने कहा है कि आप वीडियो थामनेल कैसे create करते हो तो मैं आप पे पहले शूट करता हूँ अपने थामनेल को मेरा लिए एक ही enough है इसलिए मैं इसी को अब यूज करता हूँ और यहाँ पे मैंने अपने setup वीडियो में बता था कि इसके stand पे मैंने यहाँ पे बहुत सारे बाल्टियों को रखा है तो यही है मेरा lighting setup और उसके लाब मैं एक RGB पैनल यूज करता हूँ जो कि मैंने यहाँ आ रहा है अभी और उसको ही मैंने setup tool वीडियो में बताया था तो अगर आपको setup tool का वीडियो देखना है तो मैं इस वीडियो के description में डाल दूंगा तो आप जाके देख सकते हैं और अभी में मेरा वही setup है और मैंने कुछ दिनों पहले एक अलग room में shift किया था जो की corner था ल तो भी मुझे stickers लगाना होता है वैसे मैं stickers होता नहीं लगाता हूँ लेकिन texting में करता हूँ अपने thumbnails में तो उसके लिए मैं आप पिक्साट app का use करता हूँ जो की काफी अच्छा app है और मुझे अगर कभी high texting करना होता है तो मैं pixel lab application का use करता हूँ जो की काफी professional app है और जब ह editing होता है वो color grading तो अभी मैं lightroom से ही करता हूँ तो उसको आप use करके अपने thumbnails में चार्चान लगा सकते हैं तो guys जो next question जिन्हों ने पूछा है उनका नाम है artist Anish Sharma तो उन्होंने कोई पूछा नहीं है question उन्होंने मुझे wish किया है congratulations bro finally 50k subscribe complete on YouTube तो hi thank you so much मुझे wish करने के लिए आ इन्होंने भी wish किया है मुझे congrats bro 50k completed तो thank you so much आपको भी अब guys जो next question है उन्होंका नाम है एह ही art मुझे पढ़ने नहीं आ रहा है लेकिन I think यहीं लिखा है तो उन्होंने पूछा है bro please reply how do you manage time to draw with study तो मैं अपने time को manage नहीं कर पाना हूँ इसलिए video काफी unconsistent है तो मैं तेज नहीं हूँ लेकिन पहले था मैं और अभी मैं ज्यादा drawing पर ध्यान देने का कोशिस करता हूँ लेकिन वह हो नहीं पाता है तो अगर होता तो अभी वीडियो काफी अच्छे होते और जल्दी जल्दी आते वीडियो ऐसे तो मुझे एक दूसरा वीडियो डालने में एक मैना के लगभग हो जाता है टाइम तो गाइस प्लस्टू के बाद काफी ज्यादा मैं यहां पर कंस्टेंट रहूंगा continue वीडियो आएंगे सभी तो थैंक्यू आपका कोश्चन के लिए तो चलिए अगली कोश्चन की तरफ बढ़ते हैं तो अगला कोश्चन जो सेटप बनाऊंगा पुरा नया सेटप होगा जिसमें कुछ भी जुगार नहीं होगा तो वह सेटप मैं डालूंगा तूर तो आपको दिखने में काफी मज़ा आएगा और मैं तो यह मानता हूँ कि सेटप उतना इंपोर्टेंट नहीं है बर आपके स्किल्स मैटर करते हैं अगली कोशन की तरफ बढ़ते हैं तो अगला कोशन जिन्होंने पूछा है उनका नाम है आर्टिस्ट इस्ट डिप्यान तो उन्होंने पूछा है कि आपका फर्स्ट वान के सब्सक्राइबर्स होने में कितना दिन और मंच लगा था लव फ्रॉम वेस्ट बेंगल तो लव अगली कोशन की तरफ बढ़ते हैं तो इनका नाम है आइकॉनिक स्केच तो इन्होंने पूछा है कि आप ड्राइंग कहां से सीखे हो ऑनलाइन या उफलाइन प्लीज पीक दा कोश्यन तो मेरे यहां पास हो ही एक आर्ट इंस्टिट्यूट है जहाँ पर मैंने सीखा है तो वहाँ पर दो सर थे एक लिंकन सर थे और एक मनोस सर तो दोना ही सर काफी अच्छा मुझे सपोर्ट किया है यहां तक पहुँचने के लिए मैं ड्राइंग मुझे सिखाया है A to Z तब तो चलिए अगली कोशन की तरफ बढ़ते हैं तो इनका नाम है टीटो फैक्ट्स तो इ अगली कोशन की तरफ बढ़ते हैं तो उनका नाम है सागर चौधरी यार्ट तो इन्होंने पुझा है भाई आप कितने एर्स के हो तो मैं 16 येर्स का हूं आप कितने एर्स से आर्ट कर रहे हो तो मैं आप फोर एर्स लगबख हो चुक है मुझे आर्ट करते करते और मैं इतना दिन में काफी कुछ मुझे सीखने को मिला और मैं काफी कुछ एक्स्पिरियंस किया हूं आर्ट के तरफ से मुझे काफी अच्छा लगता है आर्ट के तो अगर आप भी कितने यह अर्से कर रहे हैं आप भी मुझे कमेंट करके जरू बताईएगा तो अगरा कुशन पढ़ते हैं तो उनका नाम है निक्की आर्ट्स उन्होंने पुछाई कि हैलो निशांत भाई कैसे हो आप तो मैं बहुत अच्छा हूं आप कैसे हैं तो उन्हो 200-500 तक आ जाते थे अगर मैं शेयर ना करूं तो लगवाद 10-15-20 ऐसे ही आते थे अब अगली कोशन तरह बढ़ते हैं तो उनका नाम है आर्टिस्ट मोहित तो वह पूछ रहे हैं कि भाई आपका चैनल ग्रो कैसे हुआ तो मैं आप बता दू कि मेरा चैनल लॉंग वीडिय हुआ जब सौर्स जल्दी आ रहे थे तब मैंने एक सौर्स अप्लोड किया था जो कि है दुर्गामाता का आप देख सकते हैं तो इस पे पहली बार व्यूज गया जो कि है 1 million और इसी से मेरा जो चैनल है ग्रो हुआ वह 17 के सब्स्क्राइबर 18 के इसी से हुए अब गाई च के लिए normal cartridge paper यूज कर सकते हैं जो कि हमारे local swap में मिल जाता है जो कि drawing paper आता है हमारे drawing book उसमें आप कर सकते हैं और अगर आप कोई commission sketches बनाते हैं या फिर आपको कोई framing करके लगाना है इंदिवाल में बहुत ही अच्छा सा आपका drawing बनाना है तो मैं तो suggest करूंगा कि आप Brushto 200 paper यूज करें मैं भी जातर यही paper यूज करता हूं और यहीं मुझे काफी अच्छा इसका texture लगता है मैं मेरे recording काफी अच्छा है अब गाई चलिए अगली question की तरफ बढ़ते हैं तो उनका नाम है ओम टेक हैंड फैक्ट्स तो इन्होंने पूछा है हे ब्रो आपका फर्स्ट यूटूब इंकम कितना था प्लीज रिप्लाइ तो मेरा फर्स्ट यूटूब इंकम अभी तक आया ही नहीं आई आपको महलब जान के आज चड़े लग रहा होगा लेकिन अभी तक नहीं आया ह है मैं इसके उपर मैं काम कर रहा हूं धिरे-धिरे और मोईटाइज तो हो चुका है लेकिन अभी आने में टाइम लगया अगली कोशन की तरह बढ़ते हैं तो उनका नाम है हरी शर्मा तो उनने पूछा है आपने कौन सी एज से ड्राइंग स्टार्ट की थी तो I think मैं 13 या 14 एर्स का था तब से मैंने ड्राइंग स्टार्ट किया था मतलब एज यह पैसल और मैं बच्पन से तो ड्राइंग में का साफी किया था और मुझे ग्रेट्स तो अच्छे ही मिलते थे तो उसके बाद अगली कोशन की तरह बढ़ते हैं तो उनका नाम है माइंड एक्सप्लोर एडिट बड़ा ही गजब नाम है तो उन्होंने पूछा है कि आपकी अब तक की सबसे अच्छी ड्राइंग प्लीज तो मेना आज तक सबसे अच्छा ड्राइंग में तो नहीं बता पाऊंगा वो आप यह बता पाएंगे तो आप मुझे इंस्टाटाम पर जाएए आपको जो भी अच्छा ड्राइंग लगर्गर्वस होजा तो एसा कोई सॉल्यूशन आप भी जबढ़ी करें तो मंने क्योंकि अगर आप नर्वस हो जाएंगे तो आपका जो आटिस्ट वाला क्रेटिव माइंड है वो कही न कहीं दब के रह जाएगा और आपका नर्वसनेस पेपर के ओपर दिखेगा तो नर्वस मत हो यह जैसा आपको ड्रॉइंग आ रहा है वैसा बनाएगे बस बनाते जाए यह बनाते जाएगे आपका नर्वसनेस एकना एक दिन चले ही जाएगा मेरे साथ पहले ऐसे होता था मैं डर डर के ड्रॉइंग मनाता था लेकिन मैं फिर सोचा कि डरना क्या है अपना पेपर है अपना पेंसिल है बना दो जो मनो और बस ऐसे ही आपका क्रेटिव माइंड अगे बढ़ेगा अब जो अगला कोशन है उनका नाम है पलक चोरी तो उन्हें ने पूछा है कि आपका घर कहा है तो मेरा घर तो मैं एक्जाट लोकेशन नहीं बता सकता हूं लेकिन मेरा घर ओरिसा में है और बस ओरिसा में है इतना ही आप जानिये उसके बाद अगले कोशन है what is your favorite artist, favorite color तो ऐसे तो मेंने कोई favorite artist नहीं है सभी मुझे favorite ही लगते हैं तो मैं जिनको इनको follow करता हूं जिनसे मैं inspire होता हूं उनका नाम आपको बता देता हूं तो मैं Sanju Arts को follow करता हूं artistic दिपांकर विया को करता हूं और फिर PS राथोर सर को करता हूं और ऐसे तो आप drawing से पहले किस में आपका ज्यादा interest था तो मुझे drawing से पहले ज्यादा मुझे dance में interest था मैं पहले dance करता था और dance करते करते मुझे drawing में कब मैं shift हो गया मुझे पता भी नहीं चला और फिर मैं drawing में अभी चल रहा है मेरा बस अगली question है कि love you from Ayodhya वाओ जैस्री राम कैसे जाया है तो मुझे काफी गर्व की बात है तो यहाँ पर जो उन्होंने question पूछा है वह cinematic video कैसे बनाए tips तो cinematic videos बनाने के लिए आप anything sir को follow कर सकते हैं और फिर NSV pictures को follow कर सकते हैं तो इनका आप अगर video देखेंगे और हर एक चीज़ अबसर्व करेंगे तो आप इनका tutorial भ hey bro where are you from तो मैं बिहार से हूँ और मैं रहता हूँ Odisha में बस इतना ही है और question है भाया edit intro कैसे बनाते हो तो intro बनाने के लिए मुझे काफी scripting करना पड़ता है कि कैसे मैं swords को लूँँ कैसे story बनाऊं कैसे आपको देखने में काफी अच्छा लगे और उसके बाद drawing को start करेंगे तो एक creativity वीडियो में दिखेगा तो उसके लिए editing के लिए मैं आपे काफी दा time लगाता हूँ मैं काफी देखता हूँ YouTube पे जिससे की मुझे idea लगता है कि कैसे intro को मैं अलग तरीके से दिखा सकता हूँ वीडियो को तो ये तो मैं बोल के नहीं बता सकता हूँ कैसे editing मैं करत करने के लिए tips तो चैनल को ग्रो करने के लिए आप 24 का कभी भी चैनल को ग्रो कर सकते हैं अगर आपके content में दम होगा आपके content में quality होगा तो tips यही है कि आप अपने quality और content पे ध्यान दिजे बस हमेशा improvement आप अपने वीडियो में करते रहिए बस यही था जो अगला question है वो ह है आप कैसे editing करते हो तो मैं phone से editing करता हूँ और application जो मैं use करता हूँ वो है capcut और पहले मैं काइन master यूज करता था लेकिन उसमें कुछ problem आ गया जिसके बएसे मैं अभी capcut में switch हो गया हूँ और capcut भी काफी अच्छा app है editing के लिए अगर आप editing करना चाते हैं अब जो अगला setup कुछ ऐसा है और यहां पर lighting होता है और यहां पर tripod होता है और कुछ यही था मेरे table के ऊपर तो ऐसा है मेरा table setup काफी मुझे enough लगता है इसका size जो है अब जो अगला question है वो है short video कैसे editing करें तो short video के editing करने का process जो है वो एकदम long video के तरह ही होता है अगर आप editing सिक जाएंगे तो आप short, long या फिक कोई भी film भी बना सकते हैं तो वही था process short video में भी खाली उसका ratio change होता है 9 to 16 हो जाता है अब जो अगला question है वो है what is your school name तो मेरी school का नाम है सरसोती सिसू विद्या मंदिर इसी school को आप जानते होंगे काफी जादा famous school है सारे cities में और सारे state में यह school है कोई ऐसे तरीका नहीं है बस quality video होना चाहिए और आपके art में दम होना चाहिए बस और short video अगर आप बनाते हैं तो आपका ज्यादा viral होने का chance रहता है और रिस अगर आप बनाते हैं तो Instagram पर काफी अच्छा आपको reach मिलेगा तो बस यही है art video को viral करने का यही तरीका है आपक काफी फड़ी कोशन है वह है आप इतने काले क्यों हो जब बेज जती है अब मैं क्या करूंगा जीतना काला हूं मेरे मलब कुछ भी powder लगाओं क्रीम लगाओं मैं गोरा नहीं हो रहा हूं अगर आपके पास कोई solution है तो जरू बदाएगा क्या कोशन है कि आपको अगर एक बहुत बड़ा पेंटिंग बनाने को बोला जाए तो आप किस का पेंटिंग मनाओगे एंड कीप ग्रोइंग तो अगर मुझे सबसे बड़ा पेंटिंग मनाने को मिले तो मैं आपने परमपिता परमात्मा स्री राम जी का बनाओंगा क्योंकि उनके ही बज़े से आज मैं मैं जीवीत हूं और आगे भी जीवीत रहेंगे तो बस यही था इस इस कोशन का एंसर तो यही थे कुश कोशन काफी ज्यादा कोशन थे मैंने बोल बोल के मूर दुखा गया है तो तो मुझे माफ करिएगा तो चलिए अगली वीडियो में थैंकी सो मच प वाचिंग इस व कंप्लीट होने में ज्यादा दिन लगा था लगबग डेर से दो में दो साल लग जया था